कल से नपरात्रे गरवाद चालो हो चुका है और सभी लोगों में कुछ न कुछ ये दस बजे तक ही बजाने का आदेश को लेकर कुछ नराजगी थी सभी को और आज आडिसी ने बताया कि आप लोग 10 बजे तक अपने सांड के एसाफ से बजा सकते घंशे से ऐसे अगर इसे ज़्यादा आप बजाएंगे 12 बजे से जो अधीक टाइम तक आप बजाते हैं तो आप पे सक्त करवाई की जाएगी कल से नवरात्री चालूआ है कल एक्चुली प्रशासन ने एक आमें जो निर्देश्ट दिया था कि दस बजे तक का जो गर्बा है वो दस बजे बंद कर देना चाहिए और इसका बात डीजे वगर नहीं चलाना चाहिए था चाहिए लेकिन आज हम लोग ने पूरी इदर का ज और उन्हें ने कहा था कि जो सुप्रमी गोट का जो कानून के से साथ से सुप्रमी कोड का टाइमिंग यह है दस बजे सब को डीजे बंद करना है, कोई भी sound pollution नहीं करना है, तो उन्होंने साथ में ये भी कहा, अगर ऐसे कोई, आप document मेरे पास लेके आता है, जिसमें से आपको दस बजे के बाद relaxation देने का कोई कानून, अगर कहां भी कोई order है, अगर इसको मुझे आप लोग उपलवित कराते हैं, तो म मैं इसका बारे में वापस आपको बता दूँगा कि इसमें क्या हो सकता है, तो हमारा एक कमिटी वाले ने मद्यप्रदेश का और गोवा का जो गवर्मेंट ने जो notification दिया था, जहां वो लोग ने special case में religious purpose के लिए 10 बजे से 12 बजे तक दो गंटे का जो extension दिया था, वो वो दो गंटे के लिए वो temporarily agree कर दिये हैं और उन्होंने आगे इसको जाके जो उनकी जो उच्छा दिकारी है उनके सामने रखेंगे और उनको convince करेंगे कि इसको एक order का तोर पे पास करें और इसका पहले तो उन्होंने ये कहा कि दस बजे तक आप जो नॉर्मल चलाना है च अतना भी लोग आये हैं across the party line इसमें politics कुछ ने विए सारे party वाले है सारे committee वाले का सारे society वाले है और ladies भी इदर आये हुए सारे ने मिलके हमने बहुत request करने का बाद उन्हें ये बात को हमें permission दिया है कि बारा बजे तक हम गर्भा चला है लेकिन दस बजे का बाद कम noise के साथ चला है इसके लिए हम लोग अम सारे लोग प्रशासन का आडिसी साब का पुलिस अधिकारी लोगों का भी धन्यवाद कर फे में ग्दरिक करूंद फस्तरबस ओक इसाबता थो ये क्वेड एची को का फुल्प मुंड टैं